नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। सात अप्रैल बड़ा गुरुवार, खुद माता लक्ष्मी ने कहा, जो भी हल्दी से करेगा यह उपाय मैं उसकी तिजोरी भर दूंगी। दोस्तों, गुरुवार का दिन देवगुरु बृहस्पति का दिन है और इस दिन देवगुरु को मनाने के लिए तमाम तरह के प्रयोग किए जाते हैं। आज हम आपको हल्दी के प्रयोग के बारे में बताने वाले हैं, जो आपके जीवन के हर तरह से परेशानी से आपको बाहर निकालेंगे, क्योंकि हल्दी का संबंध देवगुरु बृहस्पति से है। वैसे तो हल्दी के ढेर सारे प्रयोग होते हैं, लेकिन कुछ खास प्रयोग ऐसे हैं जिनको अगर आप गुरुवार के दिन करते हैं तो आपका गुरु भी बेहतर होता है। साथ ही आपके जीवन में धन, मान, सम्मान और संतान सुख की प्राप्ति होती है और माता लक्ष्मी जी की भी कृपा बरसती है। हल्दी विशेष प्रकार की औषधि है जिसमें दैवीय गुण मौजूद होते हैं। विवाह में वर वधू को हल्दी चढ़ाने की यही महत्व है कि उन्हें बुरी नज़र से बचाया जाए, साथ ही सेहत और सुंदरता के लाभ में भी उन्हें मिले। पूजा के समय कलाई में या फिर गर्दन में हल्दी का छोटा सा टीका लगाने पर बृहस्पति ग्रह मजबूत होते हैं और वाणी में मजबूती आती है। हल्दी का दान करना ही काफ़ी शुभ माना जाता है। इससे कई स्वास्थ्य संबंधी परेशानियों का अंत हो जाता है। गुरु ग्रह में अनुकूलता आती है और घर की बाहरी दीवार पर अगर हल्दी की रेखा बना दिया जाए तो घर में नकारात्मक शक्तियों का प्रवेश नहीं होता। स्नान करते समय पानी में एक चुटकी भर हल्दी डालकर नहाया जाए तो शारीरिक और मानसिक शुद्धता होती है। नौकरी और व्यापार में सफलता के लिए यह प्रयोग कारगर माना जाता है। हल्दी के प्रयोग में जीवन में संपन्नता आती है, यह नकारात्मकता को दूर करती है, इसलिए इसे हवन में भी इस्तेमाल किया जाता है। सूर्य भगवान को हल्दी मिले जल से अर्घ देने से मन चाहे वरदान की प्राप्ति होती है। बृहस्पति ग्रह हमारे जीवन में बहुत सारे सुकून के यानी कारक देते हैं और जैसे कि वैवाहिक जीवन में सुख बृहस्पति को बृहस्पति की कृपा से ही प्राप्त होता है। संतान का सुख मिलता है तो सिर्फ बृहस्पति ग्रह से ही मिलता है, यानी कि संतान का सुख हो या संतान से सुख हो या फिर संतान का सुख, दोनों बृहस्पति ग्रह देव की कृपा से मिलते हैं। कैरियर में अगर आपको ऊंचाई चाहिए, अच्छा कैरियर चाहिए, व्यापार में अगर आपको बुलंदी चाहिए, बहुत अधिक धन का मतलब यानी कि धन संचय, अपार धन संपत्ति, वो भी बृहस्पति की कृपा से ही प्राप्त होता है। और किसी भी तरह से आपको जीवन में अगर आपका भाग्य साथ नहीं दे रहा तो आपकी अगर शिक्षा अच्छी नहीं हो रही या फिर उच्च शिक्षा में बाधा आ रही है, ज्ञान प्राप्ति में बाधा आ रही है, तो फिर आपको बृहस्पति देव को शुभ करना चाहिए। और हल्दी का प्रयोग करने से, हल्दी के छोटे-छोटे प्रयोगों से हम बृहस्पति ग्रह को शुभ कर सकते हैं। और जब बृहस्पति देव शुभ हो जाते हैं तो हमारे जीवन में हर सुख सुविधाएं और आनंद की प्राप्ति होती है। जैसे कि किसी भी तरह से अगर कोई नकारात्मक ऊर्जा आपके घर में या फिर किसी तरह से किसी ने कुछ करा दिया है, ऐसा आपको लगता है कि किसी ने कुछ कर दिया, तंत्र मंत्र का प्रभाव है आपके ऊपर, तो भी आपको हल्दी का छोटा सा प्रयोग इन सभी समस्याओं से मुक्ति दिला सकता है।
तो आज की वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एक चुटकी हल्दी से कैसे आप अपने जीवन की समस्याओं को दूर कर सकते हैं। संतान सुख हो या फिर वैवाहिक सुख हो या फिर विवाह में देरी हो रही है या आपके करियर में कोई परेशानी, धन संबंधित समस्याएँ, हर समस्या का समाधान सिर्फ एक चुटकी हल्दी। तो आज की वीडियो आप पूरी अवश्य देखें। साथ ही दोस्तों, वीडियो को लाइक करके इसे ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के बीच शेयर अवश्य करिएगा और कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी। सबसे पहले बात करते हैं, अगर आप किसी गंभीर बीमारी से पीड़ित हैं, जैसे कि काफ़ी लंबे समय से आपको कोई बीमारी चली आ रही है या फिर पेट से संबंधित कोई समस्याएँ चली आ रही है, तो ऐसे में आपको चाहिए पिसी हुई हल्दी का दान करना। पिसी हल्दी का दान करने से आपकी जो बीमारी है धीरे धीरे समाप्त हो जाएगी और आपके माथे पर भी एक हल्दी का टीका लगा होना चाहिए। हर रोज़ आप अपने माथे पर एक हल्दी का टीका लगा लीजिएगा, इससे आपके पास जितने भी नकारात्मक ऊर्जाएँ हैं वो दूर होंगी और सकारात्मक ऊर्जाएँ आपके पास रहेंगी। आपके पास सदैव सकारात्मक ऊर्जा का मौजूदगी रहेगी, तो आप स्वतः ही धीरे धीरे जो आपकी बीमारी है वो दूर हो जाएगी और मुक्ति पालेंगे। दोस्तों, अगर आप किसी भी तरह से आपके जो बृहस्पति ग्रह कमज़ोर हैं और बृहस्पति ग्रह कमज़ोर होते हैं तो सभी प्रकार की परेशानी शुरू हो जाती है, कार्य बिगड़ने लग जाते हैं, व्यापार में वृद्धि रुक जाती है। तो ऐसे में आपको चाहिए कि आपको हल्दी साबुत गांठें लेनी है और एक पीले कपड़े में पीले धागे से बांधकर चाहें तो आप अपने बाजू में पहन सकते हैं, फिर आप अपने गले में पहन सकते हैं। ऐसा करते हैं तो आपके जीवन में जितने भी बृहस्पति ग्रह से संबंधित परेशानी है वो दूर होगी। बृहस्पति ग्रह मजबूत होंगे क्योंकि पुखराज की तरह ही काम करती है हल्दी का टोटका। जी हाँ, हल्दी का टोटका पुखराज ग्रह, पुखराज रत्न की तरह ही काम करता है। हल्दी और पुखराज को बराबर ही माना जाता है। अगर आप हल्दी प्रति बृहस्पतिवार इस तरह से गांठ बांधकर पहन लेते हैं अपने गले में तो ये पुखराज की तरह ही काम करेगा और ये बहुत ही जल्दी आप में बृहस्पति ग्रह को मजबूत करेगा, जिससे कि आप सभी कार्य आपके बनने लग जाएंगे। व्यापार या नौकरी हो, सभी जगह आपको प्रमोशन मिलेगा और व्यापार में वृद्धि होगी। बात करके अगर आप किसी भी तरह से शारीरिक या मानसिक रूप से निगेटिव ऊर्जा से घिरे हुए हैं, कई बार दिमाग में, मन में नकारात्मक विचार आते रहते हैं या फिर आपको लगता है कि आपको आसपास आपके निगेटिव एनर्जी का वास है, तो ऐसे में आपको चाहिए कि आप जब स्नान करें तब स्नान के जल में एक चुटकी हल्दी, पिसी हुई हल्दी डालकर मिलाकर आपको उससे स्नान करें। जितनी भी नकारात्मक ऊर्जाएं हैं वो उससे दूर होंगी। बृहस्पति बृहस्पतिवार का दिन भगवान विष्णु जी का दिन होता है और माता लक्ष्मी जी का बीज मंत्र श्रीम को अगर हल्दी से आप आम के पत्ते में लिखकर अगर आप धन के स्थान पर अपने तिजोरी पे, अलमारी पे रख देते हैं तो माता लक्ष्मी जी आपकी तिजोरी भर देंगी। माता लक्ष्मी जी कहती हैं कि अगर आप किसी यानी कि अगर आपको मिल जाए बेल का पत्र, यानी बेल पत्र, अगर अगर आप बेल पत्र में आप श्रीम लिखकर, माता लक्ष्मी जी का जो बीज मंत्र है श्रीम लिखकर अपने तिजोरी पर रखते हैं तो माता लक्ष्मी जी कहती हैं, मैं उसकी तिजोरी भर दूंगी। दोस्तों, हल्दी से लिखकर आपको रखना है। दोस्तों, हल्दी का बहुत ही चमत्कारिक उपाय है। हल्दी का जो डब्बा आप रखते हैं अपने किचन में, उस हल्दी के डब्बे में भी आप सदैव उसे भरकर रखा करें, कभी खाली मत रखा करें। और इसमें दो लौंग इलायची रखें तो माता लक्ष्मी का असीम कृपा बरसती है, कभी भी धन संबंधित समस्याएं नहीं आती है। दोस्तों, अगर आप एक चुटकी हल्दी अपने तिजोरी पे रखते हैं, उससे पहले आप माता लक्ष्मी जी के चरणों के पास रख दें, भगवान विष्णु और माता लक्ष्मी के चरणों के पास रखकर उसी हल्दी को आप अपने तिजोरी पे रखते हैं तो माता लक्ष्मी जी कहती कि मैं उसकी तिजोरी भर दूंगी, कभी खाली नहीं होने दूंगी। तो आप ये टोटका, ये उपाय जरूर करें हल्दी का, क्योंकि हल्दी का संबंध देवगुरु बृहस्पति और भगवान विष्णु जी से है। भगवान विष्णु इस दिन बहुत प्रसन्न मुद्रा में रहते हैं और हल्दी का अगर आप टोटका उपाय करते हैं तो माता लक्ष्मी जी आपकी तिजोरी भर देंगी और कभी भी आपको आपके जीवन में धन की कमी नहीं आने देंगी। जीवन में सदैव आप व्यापार में, नौकरी में, हर जगह आपको मान सम्मान की प्राप्ति होगी। जीवन में यश, मान, संतान हर जगह से लाभ होगा और धन इतना आएगा कि आप संभाल नहीं पाओगे। माता लक्ष्मी कृपा से आप दिन दूनी रात चौगुनी तरक्की करेंगे। यानी कि माता लक्ष्मी जी ने कहा कि जो भी हल्दी से करेंगे ये उपाय, मैं उसकी तिजोरी भर दूंगी। हल्दी का दान करना और हल्दी का माथे पर टीका लगाना, और आप चाहें तो थोड़ी सी हल्दी का सेवन भी कर सकते हैं बृहस्पतिवार के दिन, गुरुवार के दिन, तो माता लक्ष्मी कृपा सदैव बरसेगी। तो दोस्तों कमेंट में लिखेगा जय माँ लक्ष्मी, और साथ ही साथ दोस्तों वीडियो को लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। जय माँ लक्ष्मी।